बिहार एक एतिहासिक परिचे दोस्तों, आज हम एक खास सफर पर निकल रहे हैं बिहार के गौरवशाली एतिहास की सैर पर ये धर्ती, ग्यान, शक्ती और आध्यात्म का संगम रही है प्राचीन काल से ही बिहार भारत के इतिहास में महत्वपून भूमिका निभाता रहा है बिहार का नाम संस्कृत के विहार शब्द से बना है जिसका आर्थ है बौध मठ ये नाम इस क्षेत्र में बौध धर्म के प्रसार को दर्शाता है बिहार की धर्ती पर कई महान सामराज्यों और राजवन्शों ने राज किया है ये ज्ञान, कला और संस्कृति का केंद्र रहा है आईए इस एतिहासिक यात्रा की शुरुआत करते हैं और बिहार के गौरव शाली अतीद को करीब से जानते हैं हमारी यात्रा शुरू होती है वैदिक काल से इस युग में बिहार, मगद नामक एक शक्तिशाली महाजनपद के रूप में जाना जाता था मगद के अलावा अंग, वैशाली और मिथिला जैसे महाजनपद भी बिहार में स्थित थे ये जनपद अपनी समरिधी और शक्ति के लिए प्रसिद्ध थे वैदिक ग्रंथों में इन जनपदों का उलेक मिलता है जो विहार के समरिध इतिहास का प्रमाण देते हैं ये वो समय था जब रशिमुनी वेदों की रचना कर रहे थे और ज्ञान का प्रकाश फैला रहे थे विहार इस ज्ञान क्रांथी का केंद्र था इस ज्ञान क्रांथी का समय का पहिया घूमा और चठी शताबदी इसा पूर्व में मगध एक शक्तिशाली सामराज्य के रूप में उबरा बिम्बिसार, अजात शत्रू और महा पद्मनन्द जैसे शक्तिशाली शासकों ने मगध सामराज्य का विस्तार किया इसके बाद आया चंद्रगुप्त मौर्य जिसने अपने गुरू चानक्य की मदद से पूरे भारत को एक सूत्र में पिरोया और मौर्य सामराज्य की नीव रखी मौर्य वंच के सबसे प्रसिद शासक समराट अशोक ने बौध धर्म अपना लिया और उसे पूरे भारत और विदेशों तक फैलाया बिहार भगवान बुध की कर्म भूमी रही है यहीं पर उन्हें बोध गया में बोधि व्रिक्ष के नीचे ज्यान प्राप्थ हुआ था भगवान बुध ने अपना पहला उपदेश सारनात में दिया जो बिहार के सबसे पवित्र बौध स्थलों में से एक है राजगीर, नालंदा और विक्रम शिला जैसे बौध शिक्षा के केंद्र बिहार में स्थापित हुए जो दुनिया भर के विद्वानों को आकर्शित करते थे बौध धर्म का बिहार के इतिहास और संस्कृती पर गहरा प्रभाव पड़ा है बिहार, जैन धर्म के प्रसार में भी महत्वपूर्ण भूमी का निभाई है जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर, भगवान महावीर का जन्म बिहार के वैशाली में हुआ था पावापुरी वो स्थान है जहां भगवान महावीर ने मोक्ष प्राप्थ किया था जैन धर्म के सिध्धानतों जैसे अहिंसा और सत्य का बिहार के लोगों पर गहरा प्रभाव पड़ा है आज भी बिहार में जैन धर्म के कई अनुयाई हैं और जैन तीर्थ स्थल श्रधालूओं को आकरशित करते हैं